जी शेर्फ मैं अभी 24 तारिक में अभी 24 तारिक में आया हूँ अम्रा भी कर लिए है ठीक है और मैं एक सवाल पूछना चाहता हूँ शेर्फ कि हम यहां से जब जम जम लेके जाते हैं तो यहां से पांच लिटर जम जम अफॉरिटी है गवर्मेंट वारा जी और अगर जैसे पांच लोग होते हैं कि बहुत जोटकी बहुता में पानी बर के बैद में रखे ले ay नहीं ले जा सकते हैं तो लानितने सीधे तोर से ये समझें कि जितनी अजाज़त है चानूनी तोर से जितनी अजाज़त है साथ में लाने की आप उतना ही ला सकते हैं ये गलती कई लोग करते हैं कि चोरी छुपे किसी तरह से उसको कहीं छुपा करके लाते हैं जाहिर है छुपाने की जरूरत उसी वक्त पड़ ही है लहाजा आप उतना ही लाएं जितना लगेज में लाने की आपको एजाज़त है बाकाइदा वहां पर एरपोर्ट पे इंतिजाम है आप अपना पास्पोर्ट दिखाते हैं तो एक पास्पोर्ट पे आपको एक डबा दिया जाता है शायद थोड़ी से उसकी कीमत भी ली क्या हो सकता है मुम्किन है मौतमरीन को ऐसे ही दिया जाता हो वाल्ला हौ आलम इस वक्त क्या नजाम है मुझे नहीं पता तो जितनी अजाज़त है आप उतनी ही लाएं और आप ये यकीन करें कि इंशालला इस पर आपको अजर मिलेगा अगर आप इस नियत के साथ ऐसा कर हैं कि मैं निजाम की पासदारी कर रहा हूं उस पर अमल कर रहा हूं तो इंशालला इस पर आपको अजर मिलेगा और जितना पांच लीटर या जो भी जमजम आप ला रहे हैं इंशालला उसी में बरकत होगी और आपकी जरूरत इंशालला उसी से पूरी हो जाएगी लहाज जी मैं जब घर से आया यहां पर तो लोगों ने मुझसे बोला कि वहां से पांस लिटर पानी मिलता है अगर आप लाना चाहो तो छोटी-छोटी बोतलों में भरके और बैक में नीचे रखके ला सकते हो तो मैं मना पकड़िया था कि मैं नहीं लगा ऐसा बिल्कुल नहीं कु लिए भी अपने साथ पानी रखते हैं अपने साथ बोतल में पानी रखना पीने के लिए इसकी अजाज़त है यह ममानियत नहीं है उसको आपको छुपाना भी नहीं पड़ेगा तो अगर आप जैसे रास्ते में आपको जाहिर पानी पीने की जरूद पड़ेगी उसके लि तो अगर आपको छुपाने की जरुद पड़ रही है तो इसका मतलब वो खलत है जो पीने की अजाजत है वो आप अपने हाथ में ले ले एक लीटर लीटर या जो भी इतनी भी वहां पर इजाजत देते हों इमिग्रेशन हो गएरा में लाने की बाकि आप लगेज कर दें जो पांच लिटर मिलता है जी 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 यही मैं पूछना चाहरा था अब जैसे लोग आप लोग क्या करते हैं जैसे पांच लिटर तो अपने हैंड बैग में रख लिया जो आपमारे पास में रहता है और पूछी लिए डारेक्ट आप जब बोर्डिंग लेने जाएए वहां पूछी लिए कि क्या मैं अपने लगेज में जायत पानी रख सकता हूं क्या इसकी अजाज़त है अगर वो कहें अजाज़त है तो आप रख दीजे अगर इजाज़त नहीं है तो बिलकुल बिलकुल आ अपने ये बात मुझे बहुत अच्छी बता है माशाळला जजाख लगो पहले बहाँ पर पता कर लिया जाए कि कितना पानी रिटर सकते हैं लेकिन लोग ऐसा इसा छुपा छुपा के लाते हैं शेख हमने देगा है अल्ला इवालत है आप एक नेक काम करने के लिए गए है अपने उस नेक काम को आप आलूता मत कीजिए मुलवस मत कीजिए जी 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 असल में होता ये ना शेख मैंने बाद में कोई से सुना है कि जब वो चेकिंग वगरा होती है अगर उसमें कभी कबार कुछ लोगों का पकड़ा भी जाता है तो फिर वो स्टाफ छोड़ देता हाँ असल में देखिए उनर्मी करते हैं खुजाज के साथ मौतमरेन के साथ वो नर्मी करते हैं कोई ऐसी सक्षी नहीं करते हैं मुझे मालूम है चीज़ें लेकिन जो चीज़ कानून मना है उसको मत करें आप ऐसा कौन सा आहम है कि आप जो है पानी लाना जरूरी है इतना आहम तो नहीं है पांच लीटर काफी है